Hello everyone, welcome back to the channel तो आज के अपने इस पर्टिकलर वीडियो में देखने वाले है जावास्किप के अंदर array method जो होने वाले है तो सबसे पहले देखेंगे अपर map method के बारे में second number पे देखेंगे filter और last में देखेंगे reduce method के बारे में क्योंकि ये method जो होने वाले है हमारे react.js के अंदर बहुत ज़्यादा काम आने वाले है तो अपन इस method को cover करेंगे और आने वाले time में मैं complete series लेकर आने वाला हूँ react.js पे तो बिना देर क्यों करते हैं आज के वीडियो को start तो उसके लिए मैं आपर क्या करता हूँ अब एक online editor में आ जाता हूँ. लेकिन वीडियो स्टाट करने से पहले आपको एक चीज और बहुत कम लोगों ने मेरे चैनल को subscribe कर रखा है अगर आपको वेरा content helpful लगता है तो subscribe जुरूर कीजिएगा जिससे आप में वीडियो अप्लोड कुरूँ तो आप उसको miss ना कर पाओ. तो अब आते है topic पे सबसे पहले देखने वाले हैं अपन map method के बारे में. तो तीन method देखेंगे सबसे पहले देखेंगे map उसके बाद देखेंगे filter उसके बाद अपन देखने वाले हैं reduce method के बारे में. तो सबसे पहले अपने एक array लेते हैं. अपने कोई भी array ले लेते हैं इस तरीके से. और 1, 2, 3, इसके अंदर कुछ भी element add कर देते हैं. तो सबसे पहले map method क्या करेगा? इस array को लेगा. अब map method के अंदर क्या होगा? एक callback function होगा. callback function क्या क्या चीज़े लेगा? एक हमारा लेगा value लेगा. जो भी हमारे इस element की value होगी. जिस array की element की value होगी. और इसका index. हर एक array element के लिए iterate करेगा और हर एक value को return करता रहेगा. अब यह किस तरीके से करेगा? value होगा, index होगा और current array होगा. तो value क्या होने वाली है? तो सबसे पहले मेरे कुस का iterate करेगा तो value क्या हो जाएगी? बन हो जाएगी. तो यहाँ पर simple मेरे क्या होगी? value, value. और इसके बाद इसी value का क्या होगा? index होगा. इस तरीके से. और इसके बाद यहाँ पर simple में एक return statement. त तो मान लेजिए, यहाँ पर simple क्या करने वाला हो, return. और जो भी मेरे array का element है, यहाँ पर क्या करता हूँ? इसको multiply by 2 कर देता हूँ. अब क्या होने वाला है? कि जो भी मेरे values होने वाले, वो हर एक time क्या होगी? यहाँ पर 1 होगी, 2 होगी, 2 होगी, 4 होगी. बतलब हर एक time मेर यहाँ पर 2 से multiply हो जाएंगे. और यह मेरे को नया array generate करके देगा, तो मैं इसको एक नया store कर लेता हूँ, इस तरीके से new array. और अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ? इस वाल चीज को यहाँ से copy करते, console.log और यहाँ पर इसको paste करते हैं. तो यहाँ पर आप देखो, मेरे पास अब second चलने वाले मारे filter के बारे में. Okay, तो filter method क्या करता है? नया array return करके देता, same as it is. लेकिन यहाँ पर क्या चीज होने वाले है? वो कुछ conditional लेगा, condition लेगा, उस condition के basis पर चीज़े करने वाला है. Okay, तो आपको simple map method की जगह क्या यूज करना है? इस तरीके से filter यूज करना ह simple. तो यहाँ पर आप देखो मेरे पास कौन से element आएंगी? मेरे पास 4 and 5 आने वाले. तो सबसे पहले मेरे क्या होगा? 1 पर आएगा. तो यह condition चेक करेगा कि मेरे value जो 3 से बड़ी है या नहीं. तो 1 भी बड़ी नहीं है, 2 भी बड़ा नहीं है, 3 भी बड़ा नहीं है. Okay, तो इनको क्या कर देखा? Discard कर दाएगा. और जो मेरे 4 and 5 पर वह एक मेरा नया array generate होके आ जाएगा. तो यहाँ पर मैरे पहले वाला array है वो क्या है? और जो मेरा नया generate होके आया है, वो क्या है? तो यहाँ पर आप देखो, इस new array के जगए, यहाँ पर मैं क्या सिंपल आड़ कर इस तरीके से array. तो मेरा पहली वाला array क्या हो गया? 1,2,3,4 और जो मेरे last में आया था, वो क्या हो गया? 4 and 5. तो यह हो गया हमारा filter method के बारे में. तो filter method चे अपन क्या कर सकते है? इस तरीके से चीजों को पर filter out कर सकते है. यहाँ पन आपको एक proper example बगा दिया. तो यहाँ प पास है to doze का array होगा. उस पर click करेंगे तो वो remove होता जाएगा. तो वहाँ पर यहाँ पन यूज करने वाला है filter method का. अब last में यूज करने वाला है किस के बारे में देखने वाला है? वो देखने वाले है पन reduce method के बारे में. तो reduce method के अंदर एक चीज एक्ष्टा होने वाली ठीक है? अब callback function के अंदर क्या क्या चीज होगी? इसके अंदर हमारे पास 2-3 चीज एक्ष्टा होने वाली है. सबसे पहले इसके अंदर होगा accumulator होने वाला है. okay? accumulator का मतलब क्या होने वाला है? मतलब हमारे previous results वाया है उसकी value होने वाली है. तो यहाँ पर क्या करता है? सब सबसे पहले के नंबर के क्या चीज होगा? मेरा accumulator इसके अंदर आने वाला. इसके बाद क्या होगा? मैरी current value क्या होने वाली है? इस तरीके से. यहाँ पर मैं current value एड़ कर देता हूँ. current value और जो इस current value का index होगा वो इस तरीके से. okay? तो अपन index को अभी use नहीं करें. simple इस तर यहाँ से return और जो भी मेरा accumulator आ रहा है accumulator पलस जो मेरी क्या होगी current value. okay? sorry. current value. okay? अब इस से क्या होगा basically? तो सबसे पहले ही मेरे initially value क्या है? मैंने 0 set ही है यहाँ पर. इसके बाद यहाँ पर add हो जाएगा accumulator क्या हो जाएगा? मेरा 0 होगा. अब current value क्या है? 1. अब यहाँ से return 2 plus 1. कितना हो गया? 3 आ गया. और फिर मेरा accumulator अपडेट हो जाएगा. और अगर मैं यहाँ पर यहाँ पर आप देखो कि मैं इस तरिके से sum find कर सकता हूँ. तो यहाँ पर मेरे बास 15 आ चुका है. अब आप एक चीज और धान रखेगा. अगर आपन reduce method के अंदर को initially value past नहीं क उसी को initially value set कर देता है. तो अपर यहाँ पर एक चीज आपको मैं बताता हूँ. इस तरिके से यहाँ पर आप देखो index. ओके. index के अंदर देखो आप किस तरिके से होने वाला. अब यहाँ पर सिंपल में console.loat करने वाला हो index को. तो यहाँ पर आप देखो index मेरे क्या जाएग यह हो गए हमारे तीन method के बारे में. तो सबसे पहले अपने देखा map method, second अपने देखा है किसके बारे में reduce method के बारे में, third अपने देखा है किसके बारे में, second नमर देखा है filter के बारे में, third नमर देखा है reduce के बारे में. तो I hope आपको यह तीनों error method अच्छे तरिके से cover हो ग लगता है तो इस चैनल को जूरू सब्सक्राइब कीजिएगा जिससे मैं और इसी तरीके के वीडियो बनाता हूँ ओके तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई